कि हलो फ्रेंट्स वल्कम बैक टू माई यूट्यूब चैनल आर्शिंग एजूकेटर आज हम आपके लिए लेकर आएं फिर फिगर सोब इस पीच जिनको अलंकार की नाम से जानते हैं यह हमारे आज हम जो अलंकार हैं उनको च्छे टैप से बांट करके और इनके उपर हम डि जानटाएं तकबंदी यहिए जो मैच इंते जल देखते हैं यह टुकबंदी कहते हैं या जैसे एक जैसे जो स्वर हमारे कंदे कहते हैं और कुम चैनल अब कि भीरमी अधिक्योंग अत्यपकान पराने जो गाने थे तको बाद आ जाता है सिमली सिमली को कहते हैं उपमा मेटाफर यानि रूपक परसोनिफिकेशन यानि मानवे करन एलिट्रेशन यानि अनुपरास और एसोनेंस यानि स्वरा अनुपरास तो इस प्रकार से यहारे छह टाइप हैं तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे रायम तो रायम जो of more than one line कि इसकार्थ होता एक से अधिक पंतियों के अंत में समान उचारण वाले सब्दों की पुरुरावरती होना समान उचारण वाले सब्द यानि एक जैसे उचारण होंगे जैसे लुक बुक कुक इनके जो हैं उचारण जो हम बोल रहे हैं प्रोनांसेशन यह एक जैसे हैं तो जो लाइन के अंत में जो वर्ड्स होते हैं उनके अगर उच्छारण एक जैसे होंगे तो वहाँ पर राइम जो होता है मारा भेगरों पर स्पीच उसको माल लिया जाता है अब जैसे जैसे यह एक राइम है ट्विंकल ट्विंकल लिटल स्टार अब यह इस तरीके से दे रखा है इसमें हम देखेंगे कि लास्ट में इस्टार जो सब्स दे रखा है इस्टार के बाद अगली लाइन में दे रखा है और फिर अगली लाइन में दे रखा है है और फिर अगली लाइन में दे रखा है हाई और फिर अगली लाइन में दे रख गई कि अपतो नांत्तों के जो वर्ड से इस्टार हाई इसकाई अग्जैसी तुकबंदी के सब्द हैं। है कि यह हमारे सिम महरा जाता है इसके बाद आ जाता है इसको तो खरें मेब्र रम सकीम ठीक है राइम स्कीम के साब से अगला है जैसे जोनी जोनी यस पापा इटिंग शुगर नू पापा टेलिंग लाई नू पापा ओपन यूर माउथ हा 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 तो इसकी राइमिंग इसकीम देखेंगे तो पापा यानि बड़े आ की जो साउंड है वो निकल रही है इसमें भी पापा है इसमें भी पापा है इसमें हाहा हा है यह पिटल लेटर की साउंड है बढ़या?? की साउंड भू निकल रही है था दूसरे में भी मान लिया है क्योंकि यून जो है वो रोज से अलग प्रोनाउंसेशन दे रहा है इसके बाद आया है oh my love is like a melody melody जो है वो c type का हो गया और अगली लाइन जो देखेंगे that is sweetly played in tune और tune जो सब्द है वो यून के हिसाब से है तो इसमें जो rhyming scheme लगाई है वो है a b c b a b और c b तो इस तरीके से इनकी rhyming scheme हो गई कि इसी के साथ एक नोट दिया गया है अगर एक से अधिक पंतियों में कुछ अंतिम सब्दों में कि सब्दों की exact sound match नहीं करके उनके nearest sound यहनिकी इर्द गिर्द भी sound अगर match करती है मैच करती है तो भी उनके rhyme scheme के अंतरगत रखते हैं तो यह इसका यह रूल था इससे अगला जो है वो देखेंगे जैसे डाफ्टर है डाफ्टर है डाफ्टर और लाफ्टर अलग-अलग हो गए डूम कम यह अलग-अलग होगे लेकर नियर है नियर की वज़े से इनको rhyme scheme में रख सकते हैं बैस्ट टेस्ट इसको रख सकते हैं इससे अगला आता है हमारा सिम्ली सिम्ली को कहते हैं उपमा उपमा लंकार यानि सिम्ली फिंगर ओव स्पीच जो है हमारा उसको देखेंगे तो इसमें दे रखा है एक comparison is made between two objects that are different in size and shape using the words as, like and so हमें ये words जो दे रखें इनको बस अपने दिमाग में बठा करके रखना है कि अगर कहीं पर ऐसे words आ रहे हैं तो वहाँ पर हमेशा सिम्ली होगा अब इसकी जो परिवाजा इसने दे रखी है definition इसको देखेंगे a comparison is made between two objects यानि दो बस्तूओं के बीच में तुलना करना that are different in size and shape और जो की आकार और आकार और रूप दोनों में क्या हो अलग अलग हो using the words as like and so इन वर्ट्स यो दे रखें इन वर्ट्स यानि सब्दों का इस्तमाल किया गया हो उनमें बीच में तो उसमें हमारा सिम्ली होता है हमेशा जैसे एक्जामपल दे रखा है she is as beautiful as the moon अब इसमें हम जो तुलना कर रहे हैं किसी लड़की की वो चांद से कर रहे हैं अगर किसी व्यक्ति की तुलना किसी व्यक्ति से ना करके किसी वस्तू से की जाए जो निर्जी हो तो वहाँ पर सिम्ली होता है लेकिन एज एज वर्ट्स आने चाहिए जैसे she is as beautiful as केटरिना कैफ अब इसमें केटरिना कैफ से कर दिया है उसकी तुलना यह जरनल कंपेरेजन हो गया अगर इंसान की तुलना इंसान से की जा रही है तो यह जरनल कंपेरेजन हो गया लेकिन इंसान की तुलना अगर किसी निर्जीव बस्तू से की जा रही है तो वहाँ पर क्या हो जाएगा लेगा सिम्ली हो जाएगा जाएगा यह एक लड़की लड़की मिश् darle इसके बाद में दे रख्त है और माई लव इस लाइक ए राड राड रोज यह थोड़े दिर पहले हमने पड़ी थी तो लाइक जो वर्ट्स आये हैं इसमें तो लाइक वर्ट्स के कारण इसमें सिमली मान सकते हैं ठीक है इसके बाद अगला दे रखा है how far a candle throws its beam so sign a good deed in this dark world अब इसमें जो हमारा सब्द है इसमें सो आया है इसमें सिमली हो जाएगा इसमें भी सो आया है थर्डवाले में इसमें आप देखेंगे इसमें सिमली हो जाएगा इसमें इसमें भी सो आया है इसमें से यहां पर भी सिमली हो जाएगा इससे अगला देखें राना प्रताब वाज ब्रेव ब्रेव लाइक अ लॉइन अब लॉइन से इसके तुलना हो रही है जानवर से तुलना हो रही है प्रताब की इसमें क्या हो जाएगा शिम्ली हो जाएगा the face of my beloved is like the globe globe से तुलना हो रही है तो इसमें भी शिम्ली हो जाएगा ऐसे ही हर anger was like the summer rage of sun तो like और summer rage यानि गर्मी की जो करणे होती है उन से तुलना हो रही है तो इसमें भी शिम्ली हो जाएगा इसके बाद आ जाता है अपना metaphor metaphor कहते हैं रूपक को तो इसमें देखेंगे in metaphor a direct comparison is made between two dissimilar objects in shape and size without using the words as like and so यह जो सब्दा आते हैं हमारे जो हमने अभी शिम्ली में पढ़े थे as like and so as like so जो सब्दा आते हैं हमारे इनका उपियोग ना करके directly अगर किसी से तुलना की जाए किसी व्यक्ति की या जानवर की दू असमान वस्तूओं की तो वहाँ पे metaphor होता है जो उट होता है वो रेगिस्तान का जहाज होता है राना प्रता वाज अलोएं क्या राना प्रता वास्तम में एक सेर थे नहीं वो सेर की तरह थे तो similarly की वज़ाएं यहां पे क्या हो जाएगा metaphor पदमावती वाज दा व्यूटिफुल मून ओफ मेवाड पदमावती जो थी वो मेवाड का चांद थी खुशूरत चांद Life is but a walking shadow तो इस तरीके से आप देख पा रहे होंगे अगर किसी चीज की डिरेक्टली या निर्जीव चीजों की या जानवरों की या इनसान की डिरेक्टली किसी चीज से तुलना के जाए बिना as, so और like सब्दों के तो वहाँ पे हमेशा metaphor होता है Life is a thorny way instead of bed of roses जिन्दगी जो है वो काटों का जीवन है instead of bed of roses गुलाव की फूलों के बिस्तर के अलावा Helen was the finest rose of Greece Helen नाम की जो एक लड़की थी वो Greece देश की सबसे अच्छी खूशूरत लड़की थी यह उसकी तुलना थी love is the ocean of tears प्यार जो है वो समुद्र किसका समुद्र है आंसुों का water is the elixir of life पानी जो है वो जीवन का अमरत होता है मैटाफर के अंतरगत हम इसमें एक note लगा रखा है मैटाफर के अंतरगत कई वार एडजेक्टिव्स का भी यूज करते हैं है जैसे रोज लिप लिए फियरी आइज इस्टार से इस्टारी कार्पेट गोल्डन हेर वोडन फेस आयरन लेड़ी और डायवलिक टेल पंपकिन वोय कद्दूसा लड़का ऐसे इसके बाद आपका आजाता है परसोनिफिकेशन परसोनिफिकेशन कहते हैं मानुई करण को मानुई करण अलंकार जो है अपना इसकी टैफिनेशन दे रखी है वैन हुमन एक्टिविटीज एंड इमोशन्स आर गिवन टू आ नौन हुमन सब्जेक्ट इट इस अपरसोनिफिकेशन यानि जब मानुई करिया कलाव या भाव जो की मानव नहीं है यानि निर्जिव च चीज या प्राणियों को दे दिया जाते हैं तो यह मानुई करण हो जाता है जैसे दमून वेल्ड हर फेस जो चांद है उसने अपने चेरे पर क्या करका है गुंगट कर रखा है तो चांद ना तो औरत है जो गुंगट कर सकता है और इस पेसली चांद को अंग्रेजी में फीमेल माना गया है और शूरज को मेल डैथ लेज हिज आइसी हैंड ओन किंग्स आइसी हैंड यानि कि वरफ के हाथ वरफ के हाथ थोड़ी ना होते हैं तो यह क्या है परसॉनिफिकेशन है इसके बाद आ जाता है टाइम है जे स्टोलन ट्वैंटी थ्री इएर्स ओफ माइज ओन हिज विंजड चेरियट अब जो समय है वो अपने रथ पर सवार होकर के मेरे कितनी सवा समय चुरा ले गया ट्वैंटी थ्री इएर्स यानिए तेइस साल इसमेड परसॉनिफिकेशन है था एर एज विसलिंग किया कभी हवा सीटी बजाती नहीं बजाती तो एर इस विसलिंग थ्रोधा ड्राइग्र जो हवा है वो सूखी वी गास में ओकर कि सीटी बजा बजा रही है यहाँ पर सो निफिकेशन है डैफोडिल्स इन नर्गिस के फूल आर डांसिंग चेर्फुली अब फूल कमी ना सकते हैं कर नहीं ना सकते हैं लेकर यहां पर मानुवे करण किया गया है तो नाचेंगे भी यह अर्थ लव्ज और हर सन संस एंड डॉटर यह प्रत्वी है उसको मां का दर्जा दिया गया है तो प्रत्वी जो मां है वो अपने बच्चों से बेटे और बेटियों से बरावर का प्रेम करती है जो नदी है जो दुक बढा गाना गा रही है इसका अर्थ यह हुआ कि ना तो नदी गा सकती है यहां पर भी क्या किया गया है परसॉनिफिकेशन किया गया है माने भी करण किया गया है इस तरीके से तरीके से दसन लुक्स एंग्री तुड़े यह जो सूर्य है वो आज बहुत ही गुश्य में दिखाई देता है इस तरीके से तो यह हो गया भाई इपना personification stars are entertaining us with their hide and seek game कभी चुप जाते हैं कभी निकलाते हैं तो उसको भी क्या कर दिया गया personification बच्चे बना दिया गया है उनको nature is mooring यहनी कि प्रिकृति जो है वो बिलाप करती है with his in our sadness तो personification metaphor का एक metaphor का ही एक प्रकार है इसलिए इसे humanizing metaphor भी कहा जाता है यदी किसी object का मानिवेकरण हुआ है यदी किसी object का मानिवेकरण हुआ है और परिक्षा में metaphor एवं परसोनिफिकेशन दोनों अप्शन हो तो सटी का अंसर जो होगा वो परसोनिफिकेशन होगा metaphor केवल तभी आंसर माना जाएगा जब option में परसोनिफिकेशन ना हो यह एक नोट है इसको आप लिखने अपनी लोट बुक में इससे अगला है परसोनिफिकेशन के तहट नोन यूविंग यूमन ऑबजेक्ट के साथ निम्न प्रकार से जेंडर लगाते हैं अब समय जेंडर दिखाए गए हैं कि वह किस प्रकार से किस के साथ जेंडर लगाते जो ऑबजेक्ट नाउन ब्यूटी यह सुंदरता के प्रतीक माने जाते हैं टेंडरनेस कोमलता के प्रतीक माने जाते हैं सौर्टनेस गुड़नेस अच्छाई के प्रतीक माने जाते हैं अनिस्टेबिलिटी अस्थिरता के प्रतीक वर्च्यू गुड़ के प्रतीक माने जाते हैं जो अच्छे होते कहने का मतलब जो अच्छे होते हैं अच्छाई के लिए प्रतीक माने जाते हैं उनको अमेशा फैमिनिन यानि कि इस त्रिलिंग माना जाता है जैसे मून अर्थ ओनेश्टी इस्प्रिंग रोज यह सब क्या है कि फैमिन इसके बाद आजाता है अपना जो अब्जेक्ट से नाउन यूज अगली नैस यानि भद्दे कुरूप दिखाई देते हैं कि अग्रैसिवनेस उग्रता के लिए जाने जाते हैं अटलता यानि इन एविटेविलिटी अटलता वाइस यानि अवगुण आधी की प्रतिक होते हैं उनको मस्कुलेन यानि पुलिंग माना जाता है जैसे सन यानि सूरज ओटम पत्जड विंटर सर्दी समर गर्मी वाइन सराव डैथ मिरत्यू को पुलिंग माना जाता है टाइम वाइंड लव एटीजी अगरीजी में जेंडर होते हैं कौन कौन से होते हैं मस्कुलिन इस फैमिन न्यूटर एंड कॉमन कि हमारे चार जेंडर होते हैं इसके बाद आ जाता है अपना एलिट्रेशन एलिट्रेशन यह निए अनुप्रासलंग कार वेन आक कॉंसोनेंट साउंड इस साउंड इस रिपीटेड इन दा बिगनिंग ओफ मोर देन वन वर्ड इन दा लाइन इस गॉल एलिट्रेशन यह निए जब एक पंती में एक से अधिक सब्दों की शुरुआत में कोई व्यंजन द्वनी की पनरावरती हो तो वहां पे अन इसमें जो साउंड है हमारा वह बार बार रिपीट हुंग रहा है फिए फाउल फाउल फेयर लव लाई रैड ररोज अब इसमें राया इमें लाया इसमें फाया तो उसमें क्या हो जाएगा एलिटरेशन हो जाएगा I saw him sleeping sound in solitude तो इसमें भी क्या हो जाएगा एलिटरेशन हो जाएगा I did not know that she kept it near me No, no, not Nana की जो sound है वो आ रही है इसमें भी ना रहा है इसलिए इसमें क्या नहीं है एलिटरेशन हो जाएगा The dog killed The cat, kill, ka, ka और chorus इसमें भी का तो इस तरीके से एलिटरेशन हो जाएगा तो इसमें नोट लगा कर रिखा हुआ है कि एलिटरेशन निर्दारित करते समय सब्द की sound को देखा जाता है ना कि spelling को spelling चाहिए जो भी हो लेकिन उसका pronunciation जो है वो उसकी पहला अक्षर कौन सा है वो ध्यान में रखते हुए हम इसको देखेंगे इसके बाद आ जाता अपना एसोनेंस एसोनेंस कहते है स्वरानुपरास को वैन आ बावल sound is repeated in more than one word in a line it is called एसोनेंस जब एक पंती में एक से अधिक सब्दों में किसी श्वर द्वनी की पुनराब्रती हो तो उसे स्वरानुपरास कहते है यह अनुपरास तो कहेंगे ब्यंजन द्वनी की जो repetition होगी लेकर स्वरानुपरास कहेंगे जहांपर स्वर की द्वनी की repetition होगी जो repeat करेगा उसमें बावल जैसे आई अब इसमें आई में आ रहा है चा चाइल्ड आई cry आई आ रहा है इसमें तो आई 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 जो आई आई जो वर्ड्स है या द्वनी है तो स्वर की आ रही है अब इसमें देखो आई फाई साई स्काई नाई तो इनमें जो आप देखेंगे तो इसमें आपको अपने आप पता चल दाएगा जब इनको बूल करके देखेंगे कि इसमें स्वर अनप्रास है स्वर निकल रहा है इसमें देखेंगे फाउ आउ आ रहा है ड्राउजी हाउस नव आउ गव शाउ इस तरीके से इनके वर्ड्स बोले जाते हैं तो इस तरीके से हमारा ये जो है figure out of speech यें पर समाप दोता है i hope आपको पसंद आया होगा session पसंद आया होत अपने दोस्तों के साथ share करें याना करें कमेंट करें और नये होते subscribe करें थैंक यू thank you so much